दोस्तों, आज की कहानी है मा मम्मीजी तो मुझे आपकी तरह प्यार करती हैं। दोस्तों, कहानी शुरू करने से पहले अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर लीजिए, ताकि आपके पास पहुंचे हर रोज नया वीडियो। सरोज का मन आज सुबह से ही बेचैन था। सुबह से एकलौती बेटी जानवी की बहुत याद आ रही थी। जानवी की शादी को एक महीना हुआ था। वो अपने ससुराल में थी। जब भी सरोज को अच्छा बनाती, बेटी का कोई सामान देखती तो उसका दिल बेटी की याद में तड़प उठता। इतने बड़े घर में अब केवल पति पत्नी रह रहे थे। सरोज बेटी की याद में अतीत की गलियारों में खो जाती। सरोज का ससुराल का शुरुआती सफर बहुत मुश्किल भरा था। सरोज की सासू माँ ललिता जी का घर में बहुत रुतबा आता था। उनकी मर्जी के खिलाफ एक पत्ता भी नहीं हिल सकता था। ललिता जी गुस्सैल स्वभाव की थी। छोटी छोटी बात को बड़ा कर लेना उनकी दिनचर्या में शामिल था। शादी के दो महीने बाद ही पोती का सुख दे दो, पोते का सुख दे दो की रट लगाई बैठ जाती। सरोज की शादी के चार महीने बाद नन्हे कदमों की आहट ने दस्तक दी। अपने भावी संतान के ख्वाब बुनते तीन महीने हो गए थे। एक दिन सरोज की सासू माँ ललिता जी उसे डॉक्टर के पास ले गई। उसने बताया कि गरीब में पल रहा बच्चा लड़की है। घर आकर सासू माँ ने कहा, हमें लड़की नहीं चाहिए, बेटी के जीने के अधिकार को छीन लेना चाहती थी। सरोज का रो रो कर बुरा हाल था। उसके पति सूर्यकांत ने भी उसकी एक ना सुनी। परिवार की सुख शांति के लिए उसने माँ की बात मानने को कहा था। सरोज में ना जाने कहाँ से शक्ति आई थी। उसने अपने आप को संभाला और बच्चे को गिराने से मना कर दिया। मैं अपने अजनबी संतान की हत्या नहीं दे सकती। मेरी गरीब में जो बच्ची पल रही उसे मैं जरूर जन्म दूंगी। अगर आप लोगों को मंजूर हो तो ठीक है, नहीं तो मैं ये घर हमेशा के लिए छोड़ दूंगी। अकेले बच्चे की परवरिश की काबिलियत है मुझ में। इतने पढ़े लिखे होने के बावजूद इतनी घटिया सोच रखते आप लोग। शहर के प्रतिष्ठित परिवारों में गिनती होती और ऐसा गुनाह करने की सोच भी कैसे हो सकते हो। सरोज ने अपने पति सूर्यकांत से कहा, मुझे माफ कर दो सरोज, मैंने माँ की गलत सोच को बढ़ावा दिया और माँ बेटियों भी बेटों से कम नहीं। देखना हम उसकी इतनी अच्छी परवरिश करेंगे कि आपको उस पर गर्व होगा। ललिता जी बहू के साथ साथ बेटा की हाथ से ना चला जाए ये सोचकर चुप रह गई। निर्धारित समय पर सरोज ने फूल सी बच्ची जानवी को जन्म दिया। सरोज जानवी की अच्छी परवरिश पर पूरा ध्यान देती। ये संस्कार, अच्छी शिक्षा सब दी, जिसका नतीजा था कि जानवी बड़ी सी कंपनी में कंप्यूटर इंजीनियर की पोस्ट पर आसीन हुई। एक से बढ़कर एक प्रतिष्ठित परिवारों के रिश्ते आने लगे। सरोज हमेशा बेटी से कहती, यहाँ की तरह ससुराल में कुछ भी नहीं होता, सास सास होती और माँ माँ, वहाँ इतना लाड प्यार कौन करेगा। काफी सोच समझ कर पूरी छानबीन के बाद जतिन को जानवी के लिए सुना दिया।
धूमधाम से शादी संपन्न हुई। सगाई और शादी के पीछे जानवी की सासू जी उसे बहुत ही अच्छा बर्ताव करती, फिर भी सरोज को तसल्ली ना होती, मन हमेशा घबराता, भगवान से प्रार्थना करती बेटी हमेशा खुश रहे। शादी के बाद भी जानवी सरोज को बता चुकी थी कि उसका ससुराल बहुत अच्छा है, टीवी सीरियल की तरह कोई ड्रामा नहीं होता, पर बेटी जाने ससुराल में कैसे होगी, इस सोच में सरोज का बुरा हाल रहता। आज जानवी की शादी को एक महीना हो गया था। दोपहर बारह बजे का समय था। सरोज ने सोचा इस वक्त बेटी जानवी थोड़ा फ्री होगी, दामाद जी भी ऑफिस गए होंगे, फोन कर लेती हूँ, आवाज़ सुन लोगी तो मन थोड़ा शांत हो जाएगा। तो ये सोचकर सरोज ने बेटी को फोन लगाया, कैसी हो बेटिया? मम्मी मैं बिल्कुल ठीक हूँ, और आप कैसी हो? बेटी एक बात बता, तेरा दिल तो लग गया ना ससुराल में, तेरी सास और दामाद जी का बर्ताव तेरे प्रति ठीक है ना, कोई परेशानी तो नहीं है ना? ना जाने मुझे बड़ी फ्रीक हो रही थी। तेरी सरोज जी ने अपनी बेटी से पूछा, मम्मी आप बेकार में चिंता कर रही हो, मैं यहाँ बहुत खुश हूँ, आपको पता है मेरी मम्मी जी मुझे आपकी तरह गर्मा गर्म रोटी बनाकर खिलाती है, मेरे सिर पर तेल मालिश करती है और मुझसे कहा शादी का ये शुरुआती समय एक दूसरे के साथ सामंजस्य बिठाने का समय होता है, तुम दोनों पति पत्नी एक दूसरे के साथ अच्छा समय बिताओ, फिर परिवार बढ़ाने के बारे में सोचना। मम्मी आपको पता है मेरी मम्मी जी तो मुझे आपकी तरह प्यार करती है। ये सुनकर सरोजी आगे कुछ बोली नहीं पाई, आंखों से आंसू बहने लगे। वो भरे गले से बस इतना ही कह पाई, रखती हूँ बेटा, फिर बात करूंगी, तुम भी अपनी मम्मी जी का खूब आदर सम्मान करना। मेरी बेटी को ससुराल में भी माँ मिल गई, ये सोचकर आंखों से खुशी के गंगा जमुना बहने लगी। दोस्तों वैसे तो सास बहू का रिश्ता खट्टा मीठा होता है, बहू को अपने ससुराल में प्यार अपनापन समान मिले तो अपनी बेटी के भविष्य को लेकर हर माता पिता की चिंता दूर हो जाती है। बहू को नए माहौल में ढलने और वहाँ के लोगों की पसंद नापसंद को समझने का पर्याप्त समय।